नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं जब से रेगुलर वीडियोस अब डालना स्टार्ट करा है मंडे से, सो मैंने वहां पर आप लोगों को बताया था कि 13,250 से आप बाय हो जाइए, 13,700 का टारगेट है, ठीक है। एंड मैंने आप लोगों को कहा था कि कोई भी डिप आती है मार्केट के अंदर, you have to go for a buy. कोई भी डिप्स पे आप बाय करिए, 13,700 भी क्रॉस हो सकता है एंड बैंक निफ्टी भी 31,000 को भी क्रॉस कर सकता है। I have told you already. आप देख सकते हैं कि 45 डेज तो बस आने वाले हैं फॉर अ बजट। 45 डेज पे एक रैली स्टार्ट हो जाती है मार्केट के अंदर एंड उसके बाद मार्केट हाइज में हाइज बनाती है, ठीक है। तो उसकी अपॉर्चुनिटीज के लिए हमें वेट करना है। फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर के बाद से मैं डेली आप लोगों के लिए 2 दिन में एक बार मैं स्टॉक्स लेकर आऊंगा बजट पिक्स के लिए एंड वहां पर भी आप लोगों को बेनिफिट प्रोवाइड होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट स्टॉक की जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, वो है स्टार पेपर। स्टार पेपर पे मैं बाय करने की सलाह आप लोगों को देना चाहूंगा। As you can see it here on the chart as well, एक जो हाइस, जो हमारे कैंडल्स के हाइज हैं उनको टेस्ट करते हुए हम लोगों ने जब एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, we have seen a breakout. 98 rupees पे ब्रेकआउट आया and right now this stock is trading at 108 rupees, ठीक है। तो ऑलमोस्ट 9% तक का ये रिटर्न दे चुका है, ठीक है। 9% का रिटर्न तो दे चुका है, प्लस आप देख सकते हैं एक हायर साइड पे दोबारा रेजिस्टेंस आ रहा है। आप इन दो हाइस को अगर टेस्ट करते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहीं पर एक मल्टीपल रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है। अगर ये रेजिस्टेंस निकल जाता है zero one zero eight point five का, then we can go for a buy, ठीक है। अ, आप यहां देख सकते हैं कि एक राउंडिंग बॉटम टाइप एक सिनेरियो बना हुआ है, as you can see it here, एक राउंडिंग बॉटम बना हुआ है। अगर अच्छे से क्रॉस करता है और हमें अच्छे लेवल्स मिल सकते हैं, बट आप इसे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करिएगा। अगर ये यहाँ पर थोड़ा टाइम कंसोलिडेट करता है तो हम देख सकते हैं कि एक head and shoulder type pattern भी बना हुआ है, वो बन सकता है एंड अच्छे लेवल से फिर ब्रेकआउट देगा, ठीक है। तो अपनी वॉच लिस्ट के अंदर इसे ऐड रखिए, कभी भी ब्रेकआउट देता है we can go for a buy in this particular stock, ठीक है। अ, इसी के साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा एक इंटरेस्टिंग अपडेट आया है जो कि FYERS की तरीके से तरफ से। एज you know कि बहुत सारे लोगों ने मेरे FYERS के लिंक से अकाउंट ओपन करवाया था एंड उनके लिए एक अपडेट आया है। अगर आप लोग अकाउंट ओपन करवाना भी चाहते हैं इस अपडेट के बाद तो भी आप लोग करवा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो just let me show you, uh, FYERS जो अपडेट लेकर आया है एक सिंगल, जो मतलब अभी तक कोई भी Trading Account नहीं लेकर आया है, वो है इंट्रोड्यूसिंग सिंगल मार्जिन अकाउंट, ठीक है। सिंगल मार्जिन अकाउंट क्या है वो मैं आप लोगों को एक मिनट में बता देता हूं। सिंगल मार्जिन अकाउंट बेसिकली ये है, आपके पास कोई भी Trading Account होता है तो वहां पर आप देखते होंगे फंड्स पे अगर आप जाते होंगे सो आपके पास दो अकाउंट्स होते हैं। दो अकाउंट्स कैसे होते हैं, एक Equity का, एक कमोडिटीज का। आपको अगर इक्विटीज पे आपने 1 लाख रुपए फंड्स को ट्रांसफर कर रखा है तो आप उससे कमोडिटीज पे ट्रेड नहीं कर सकते, आपको अलग फंड ट्रांसफर करना पड़ता है, ठीक है। तो बेसिकली आपके पास डबल मार्जिन अकाउंट होता है, ठीक है, टू मार्जिन अकाउंट्स आपके पास होते हैं, बट FYERS लेकर आया है सिंगल मार्जिन अकाउंट। एंड इस पे बेनिफिट क्या है, अगर आप सिर्फ एक लाख रुपए ट्रांसफर करते हैं तो आप इक्विटीज पे भी ट्रेड कर सकते हैं, आप कमोडिटीज पे भी ट्रेड कर सकते हैं। And I am given such, बस एग्जांपल दे रहा हूं, एक लाख रुपए का आप थाउजेंड रुपीज भी लगा सकते हैं, ठीक है। सो एक बहुत बढ़िया बेनिफिट लेकर आया हुआ है। इसके बेनिफिट्स क्या हैं वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट, टाइम बचता है। दूसरा, जो अपॉर्चुनिटीज आपके सामने होती है ना, फॉर एग्जांपल अगर आप लोग अपने trading टर्मिनल पे बैठे हुए हैं, you are analysing the charts, आप लोगों ने देखा कि यार क्रूड ऑयल में एक अच्छी सी मूवमेंट आ रही है बट मेरे पास फंड्स नहीं है कमोडिटीज पे, आई हैव टू ट्रांसफर, वो टाइम बचता है, अपॉर्चुनिटीज मिस नहीं होती है, प्लस जो आप कॉस्ट पे करते हैं मतलब फंड्स ट्रांसफर करने की, ऐड करने की, वो भी बचती है, ठीक है। तो ये अच्छा अकाउंट लेकर आया, अच्छा अपडेट लेकर आया है, तो प्लीज अगर if you want you can यहाँ पर आप अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने अकाउंट ओपन ऑलरेडी करवा रखा हुआ है and they are having this benefit. और प्लस एक इंपॉर्टेंट डाउट जो सब लोगों के माइंड में आएगा उसे भी क्लैरिफाई कर देते हैं। इंपॉर्टेंट डाउट क्या आएगा आप लोगों के माइंड में कि जिसके पास टू मार्जिन अकाउंट ऑलरेडी है, फॉर एग्जांपल किसी ने ऑलरेडी अकाउंट ओपन करवा रखा है एंड उसके पास वो टू मार्जिन अकाउंट है, जिसने एक लाख रुपए अपने Commodity में लगा रखे हैं, ऐड कर रखे हैं फंड्स, एंड एक लाख रुपए अपने Equity में फंड्स को ऐड कर रखा है, तो उनको क्या करना है, क्या उनको दोबारा अकाउंट ओपन करवाना है? बिल्कुल भी नहीं। इसके लिए भी इन लोगों ने बहुत अच्छी चीज करी है कि अब आपके अकाउंट में एक लाख एक लाख सेपरेटली शो नहीं करेंगे, दो लाख रुपए ही शो करेंगे, ठीक है। And you don't have to pay any charges as well. आपके अकाउंट में ही दो लाख रुपए शो करेंगे और वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिट रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पर अच्छा सा अपडेट आया है, प्रोबेबली फर्स्ट अपडेट आया है FYERS की तरफ से और किसी की तरफ से नहीं आया है। तो डू इफ यू वांट, आप यहाँ पर अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप जाके ओपन करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को और अच्छे से अपडेट चाहिए इसके बारे में, मैं इसका भी लिंक आपको डाल दूंगा, ये लिंक आप इसको भी जाके अच्छे से रीड कर सकते हैं। बट ऑलमोस्ट मैंने सारा कुछ आप लोगों के लिए कवर कर लिया है, ठीक है। आते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। Next stock which is Reliance, और रिलायंस पे आज मुझे बहुत बढ़िया ट्रेड मिला and I earn some good money in Reliance as well. As you can see it here, ये एक ही ट्रेड था जो मुझे मिला है पूरे दिन में। आज मुझे कोई ट्रेड नहीं मिले ढूंढने में भी, एंड प्रोबेबली ये जो आज की जो मैं एनालिसिस आपके सामने कर रहा हूँ ये भी मुझे बहुत मुश्किल से मिली है, ठीक है, स्टॉक्स फाइंड करना। As you can see it here की चार्ट्स पे चल क्या रहा है, आप देख सकते हैं कि एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर ही काम कर रहा था एंड इवेंचुअली उसका इसने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद एज यू कैन सी यहां पर मल्टीपल सपोर्ट्स थे, ठीक है। जब इवेंचुअली सपोर्ट ब्रेक हुआ एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल के साथ, हमने क्या देखा, वो सपोर्ट उसके लिए रेजिस्टेंस बन गया, first time, second time and eventually third time उसे ब्रेक कर गया, ठीक है। अच्छे लेवल्स के साथ ब्रेक करा है, कैंडल भी अच्छी बनाई है। Yes, we can go for a buy in Reliance as well.
अभी right now it's trading at 1993। मैं सजेस्ट करूंगा एक राउंड नंबर ले लेते हैं 2000 का, 2000 के ऊपर जाता है, yes we can go for a buy. इसके जो टारगेट्स आते हैं वो प्रीवियस हाई आते हैं, तो यहाँ तक जाने की इसकी अपॉर्चुनिटी है, इसकी कैपेसिटी है, ठीक है। बट ये बात आप मत अपने माइंड में रखिएगा कि ये एक इंट्राडे के अंदर जा सकता है, ठीक है। जब मैं डेली चार्ट्स पे एनालिसिस करता हूं तो मुझे पता है कि कल वो स्टॉक ऊपर जाएगा, वो लेवल्स आप लोगों को टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाते हैं। But if you want to hold this stock for this particular target, आपको टाइम भी देना पड़ेगा, ठीक है। Next stock is Chennai Petro, ठीक है, या चेन्नई पेट्रो भी बाय करने की ही सलाह है। मैं इसका रीसेट चार्ट कर देता हूं। Yes, as you can see it here, मैं इसको थोड़ा सा और जूम आउट कर देता हूं। यस, आप यहां पर देख सकते हैं कि इस चार्ट पे क्या चल रहा है। ये इसके लिए एक मल्टीपल रेजिस्टेंस का काम करता था। देखिए इस साइड पे एक शार्प फॉल आई, गैप अप के साथ आई है, ठीक है। गैप अप के साथ फॉल आने के बाद आप यहां देख सकते हैं नीचे आया, एग्जैक्ट दोबारा इसी लेवल पे इसने रीटेस्ट करा एंड रीटेस्ट करने के बाद दोबारा एक फॉल देखी, अगेन रीटेस्ट करा, अगेन एक फॉल देखा, ठीक है। इवेंचुअली आज जाके इसको ब्रेक कर गया है, ब्रेक कर गया है। प्लस आप अगर देखेंगे कि ये पर्टिकुलर रेजिस्टेंस को ब्रेक करा है अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी ब्रेक करके ऊपर गया, स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ ऊपर गया है। अगर मल्टीपल रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जा रहा है, 200 डे की एक्सपोनेंशियल को मूविंग एवरेज को ब्रेक करके ऊपर जा रहा है, यस एक अच्छी सी रैली ये दे सकता है दो दिन की। प्रोबेबली एक दिन की रैली दे चुका है तो दो दिन के अंदर एक अच्छा सा मोमेंटम ये और दिखा सकता है, ठीक है। इसके लिए इसलिए मैं इसके ज़्यादा टारगेट्स नहीं रख रहा क्योंकि फर्स्ट टाइम लॉन्ग टाइम बाद ये जाके इसने अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को क्रॉस करा है, तो इसके लिए हम लोग अभी ज़्यादा टारगेट्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम लोग पीछे जाके देखते हैं कि इसने अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को कब क्रॉस करा था, तो उसकी जो डेट आ रही है गाइस फरवरी 2018 की आ रही है, मतलब कुछ टाइम में एक दो महीने में 3 साल हो जाएंगे इस बात को, ठीक है। आप देख सकते हैं 3 साल पहले इसने अपने एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेक करा था एंड अब जाके उसके ऊपर क्लोजिंग दिया है। आप पॉइंट ऑफ व्यू समझ रहे हैं, क्लोजिंग दे दिया है। अब हमें वेट करना है फॉर अ कंफर्मेशन कि दो कैंडल्स इसके ऊपर क्लोज हो रही है नहीं हो रही है। क्लोज होती है we can go for a buy. Come quantities पे बाय करेंगे, एक बार दोबारा नीचे आके रीटेस्ट करके ऊपर जाता है, कंफर्मेशन मिल जाएगा, हम और क्वांटिटीज बाय कर लेंगे, ठीक है। तो do follow Chennai Petro as well, इसके टारगेट्स भी आपको मैं नोट करवा दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल के अंदर, you can follow me there, ठीक है। Next stock is MCX। मैं वेट कर रहा था इस पर्टिकुलर स्टॉक को थोड़ा सा और नीचे आने के लिए कि मैं इसको अपने, अपने पोर्टफोलियो पे इसे ऐड कर लेता, बट नो वरीज, इसी लेवल से अगर ये बाउंस करना चाह रहा है तो हम लोग इसी लेवल पे एक बाय बना सकते हैं।
ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये पर्टिकुलर स्टॉक ऑलमोस्ट 800 लेवल से 1800 के लेवल तक आ चुका है, 800 से 1800 तक जा चुका है। सो आप देख सकते हैं अब एक रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है, इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। इवेंचुअली अपने डिमांड जोन से, इस डिमांड जोन से ये दोबारा ऊपर जा रहा है। आज इसने एक बुलिश कैंडल बनाई है, ठीक है, अभी तक उसको क्रॉस नहीं करा है, क्योंकि अगर हम लोग एक ये ट्रेंड लाइन बनाते हैं, अब इस ट्रेंड लाइन को फॉलो अगर कर रहे हो तो इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आएगा 1600 पे। तो we can go for a buy on MCX above 1600 rupees and probably मेरे जो इसके टारगेट्स होंगे लाइफ टाइम हाई के होंगे, ठीक है। तो ये लेवल्स आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएंगे। Next stock is Godrej Phillips. या गोदरेज फिलिप्स पे बाय करने के लिए सलाह दूंगा। एग्जैक्ट सेम बना है जो हम लोगों ने अभी वहां पर देखा था स्टार पेपर के अंदर, सिमिलर टाइप ऑफ है, as you can see it here. थोड़ा सा डिफरेंस होगा बस, आप देख सकते हैं एक चैनल के अंदर काम कर रहा है ये पर्टिकुलर स्टॉक, ठीक है। एक चैनल का ब्रेकआउट आना है इस लेवल से, ठीक है, इस लेवल से चैनल का ब्रेकआउट आना है। पॉइंट को समझना मैं क्या क्या चीजें बता रहा हूं। प्लस अगर हम लोग दूसरा एक रेजिस्टेंस लाइन बनाते हैं इन पॉइंट्स को टेस्ट करते हुए, तो अभी तक उसका भी ब्रेकआउट नहीं दे रखा है, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज, अगर मैं ये सारी चीजें हटाता हूं तो आप यहां देख सकते हैं एक 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का भी ब्रेकआउट दे सकता है। तो yes, right now this stock is trading at 944, इसका ब्रेकआउट आएगा 955 के ऊपर। तो 10 रुपए अगर ये ऊपर मिलता है और अगर वहां सस्टेन करता है, yes we can go for a buy in this particular stock. अच्छे लेवल्स हम लोगों को मिल सकते हैं at a matter of time, ठीक है। तो गाइस मैं यहाँ पर आप लोगों को इंट्राडे के लिए भी स्टॉक्स बता देता हूँ, प्लस ये स्टॉक्स हमारे लिए स्विंग में भी काम आ जाते हैं। तो do follow these stocks, अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करा करिए एंड कभी भी अपॉर्चुनिटीज मिले आप इसमें बाय इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। निफ्टी बैंक निफ्टी का बताने की जरूरत नहीं है, बाय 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 है, ठीक है। कभी भी डिप मिले बाय करनी है। लास्ट बार आपको बता रहा हूँ 13,700 भी क्रॉस कर सकता है गाइस, 13,500 तो मुझे लग रहा है विद इन अ वीक भी आ सकता है। सो आप क्या करिए, बाय करिए, होल्ड करिए, डिप में और क्वांटिटीज ऐड करिए, ठीक है। कोई भी स्टॉक सिलेक्शन करना हो, आप कभी भी मार्केट में डिप आए उसी डिप में बढ़िया स्टॉक्स को उठाओ, स्विंग trading के लिए रखो एंड वहां पर आपको 2 दिन के अंदर ही बहुत बढ़िया रिटर्न मिल जाएगा, ठीक है गाइस। सो गाइस मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ। और गाइस FYERS के उस सिंगल अकाउंट को चेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लिंक नीचे है, इफ यू आर इंटरेस्टेड आप अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। As well as you can join my Discord server, एक कम्युनिटी चैनल है एंड मैं आप लोगों को मल्टीपल बता बार बता चुका हूँ। रिलायंस का भी जो ट्रेड था वहां पर ही हमें मिला था एंड मल्टीपल ट्रेड्स मिल चुके हैं। अजंता फार्मा 1560 रुपीज पे सजेस्ट करा गया था एंड वो 1700 तक होके आया, ठीक है गाइस। तो आपको बढ़िया अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। नीचे लिंक्स है, लिंक्स को यूज करिए गाइस, क्लिक करिए लिंक के अंदर एंड आपको मल्टीपल चीजें मिलेगी, ठीक है। थोड़ा सा टाइम निकालिए एंड अपना बेनिफिट उठाइए। सो मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।